Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं 16 दिसंबर का एग्ज़ाम आपका, ठीक है, 16 दिसंबर 2021 का ये एग्ज़ाम पेपर जो है हम डिस्कस करने वाले हैं। इंग्लिश और हिंदी दोनों में बता के चलूँगी, पर ये पीडीएफ मेरे पास इंग्लिश में आया है, ठीक है, तो इसीलिए। और फिर से कल की तरह बज गए हैं रात के पौने एक और हम उल्लू की तरह जाग रहे हैं, आंसर की देखने वाले भी और आंसर की बनाने वाले भी, ठीक है। वी आर नाइट आउल्स, तो इसीलिए फटाफट से चलो स्टार्ट करते हैं। और फिर भी फिर भी मुझे बड़ा अफसोस है इस बात का कि आप लोगों के अंगूठे में दर्द हो जाता है लाइक बटन दबाने के लिए भी। यार लाइक कर दिया करो, कुछ नहीं होता, उससे कुछ नहीं फ़र्क पड़ता, बस आपकी आत्मा को शांति मिलेगी और मेरी भी <laughs> मतलब रात को पौने एक बजे जो आत्मा बैठी है भटकती हुई उसको शांति मिलेगी, ठीक है। खैर ये सब वही मजाक की बात, लाइक कर दिया करो यार। Which of the following question is an example of enhancing critical thinking in children, ठीक है। तो अब इसका हिंदी में जो एकदम शुद्ध हिंदी वाला आपका जो एक वो होगा वो क्या है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों में विवेचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने का उदाहरण है, ठीक है। सबसे पहला क्या है कि भारत के 10 राज्यों के नाम बताओ। अब इसमें क्या जोर पड़ेगा उसके दिमाग में, बता देगा आराम से बच्चा, ठीक है। तो ये वाला तो हो नहीं सकता। सबसे पहले मैं आप लोगों के पास में क्वेश्चन में आंसर में पहुंच जाती हूँ। Find out that people living around coastal and areas usually eat and why, ठीक है। पता करो कि तटीय इलाके में रहने वाले लोग क्या खाते हैं और क्यों खाते हैं। तो ये आपका आंसर हो गया सेकंड नंबर फर्स्ट का, ठीक है। इतना तो मुझे पता है, सुनने की वो नहीं होगी आप लोगों की किसी की फ़िलहाल। ये मैम फटाफट से आंसर बता दो बस। द टू वर्ड अटरेंस, ठीक है, टू वर्ड अटरेंस की बात हो रही है कि जब बच्चा दो वर्ड बोलना स्टार्ट करता है, दो दो वर्ड बोलना स्टार्ट करता है बच्चा, जब वो डेढ़ से ढाई साल का होता है तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है टेलीग्राफिक स्पीच, ठीक है। कुछ तार प्रेषक भाषा है, कुछ ऐसा, मतलब मंगल ग्रह से ट्रांसलेशन करवा रखा होगा आपके पेपर में, तो आप समझ जाना हिंदी वाले, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का फोर्थ आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है आपका, a child in classroom faces continual challenge in understanding mathematical operations despite adequate support. भाई एक बच्चा है, उसको अच्छा खासा सपोर्ट मिल रहा है क्लास में, उसके बावजूद भी उसको क्या है, गणित में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, तो हम उसको क्या कहेंगे, सीधी सीधी सी बात है, गणित में दिक्कत हो रही है तो हम कहेंगे डिस्कैलकुलिया है बच्चे को, ठीक है। तो थर्ड का क्या हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। फिर होता है आपका fourth number question, good problem solvers often have which set of the following characteristics, ठीक है। तो जो प्रॉब्लम सॉल्वर होंगे, अच्छे प्रॉब्लम सॉल्वर जो होंगे, उत्तम समस्या समाधानक समाध समस्या समाधानकर्ता जो होंगे, उसके अंदर कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होगी, ठीक है। तो देखो फंक्शनल फिक्सनेस तो कभी नहीं होगी, ये आप भी काट दो, फंक्शनल फिक्सनेस इसके अंदर दिया हुआ है। तो क्या होगा, lack of response set, divergent thinking, creativity और लैक ऑफ रिस्पॉन्स सेट, ठीक है। इसको हिंदी में बड़ा ही भयानक नाम है लैक ऑफ रिस्पॉन्स सेट का, आप लोग खुद देख लेना। क्रिएटिविटी यानी सृजनात्मकता और डाइवर्जेंट थिंकिंग यानी कि अपसारी चिंतन होना चाहिए, तो तीनों चीज़ें आ सकती है। तो थर्ड आपका आंसर हो जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों वाले समझ लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर फाइव है a young child can engage in symbolic play but can not as yet take perspective of another person. सीधी सीधी सी बात समझ लेना, एक बच्चा है जो सिंबॉलिक प्ले कर लेता है बट क्या है दूसरों के पर्सपेक्टिव को नहीं समझ पाता, यानी कि बच्चा क्या है ईगोसेंट्रिक है आपका, तो वो पियाजे की किस स्टेज में लाई करेगा ये पूछा गया आपसे क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो क्या आ जाएगा इसका आंसर हो जाएगा आपका answer number three, pre operational stage, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, it is important that the teacher does not segregate children into fixed groups based upon intelligent question. ये ज़रूरी है कि टीचर जो है वो जो बुद्धिलब्धा आपका जो क्वेश्चन होता है उसके बेसिस पे बच्चों को एक दूसरे से क्या ना करे, सेग्रीगेट ना करे, अलग थलग ना करे, ठीक है। तो it is inconvenient for school, it is inconvenient for teacher, ये मतलब स्कूल के लिए इनकन्वीनियंट होगा, टीचर के लिए होगा, या फिर it does not allow children to complete among themselves across group, या फिर the concept of I Q is not stable stable and it also lead to labelling of children. ये बात बिल्कुल ठीक है, कहीं ना कहीं मैं इस पे जाऊंगी फोर्थ नंबर आंसर में कि जो कॉन्सेप्ट है आईक्यू का वो कोई स्टेबल नहीं है। बच्चे का जो आईक्यू लेवल है वो माना कि वो कहीं ना कहीं क्या है आपका मैटर करता है, लेकिन फिर भी उसके बेसिस पे ग्रुप बना देना, अगर फिक्स्ड ग्रुप बना देना तो वो क्या है स्टेबल नहीं है, और वो क्या करेगा लेबलिंग कर देगा कहीं ना कहीं बच्चों को कि ये तो मतलब इंटेलिजेंट है, ये नालायक है। तो आपका क्या है फोर्थ नंबर आंसर हो जाएगा सिक्स का मेरी तरफ से, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आपका। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, teacher gives a half done example. सबसे सीधी सी बात है, जब भी बात की जाए कि आधा एग्जाम्पल सॉल्व करके दे दिया, आधा उदाहरण सॉल्व करके दे दिया, तो क्या हो जाएगा आपका वाइगोत्स्की का स्कैफोल्डिंग आ जाएगा, पार्ट आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर फर्स्ट हो गया आपका, ठीक है। फिर आता है question number eight, creativity in a classroom can be encouraged by providing opportunities for student. जो आपकी क्रिएटिविटी क्या होती है आपकी भाई, सृजनात्मकता को क्लासरूम में अगर एंकरेज करना है by providing opportunities for students, भाई उनको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ देनी है आपको स्टूडेंट्स को, तो किस तरीके से करेंगे आप, ठीक है। Encouraging original discovery and thinking, creativity को अगर आपको प्रमोट करना है, सृजनात्मकता को, तो वो आपको एंकरेज करना होगा ओरिजिनल डिस्कवरी के लिए, यानी कि जो एक रियल खो खोज होती है और बच्चे की जो सोच होती है उसको एंकरेज करना होगा। तो आठवें का हो गया आपका fourth number answer. Which of the following is not be an effective strategy for the education of a child with hearing impaired? जो बच्चा सुन नहीं पाता है उसके लिए क्या स्ट्रेटजी होगी आपकी, ये पूछा गया है आपसे। Use of subtitle while screen recording, जी नहीं। नाइन्थ का आपका आंसर क्या हो जाएगा, सीधा सीधा फोर हो जाएगा। Reliance on verbalisation as primary mode of communication. भाई जो बच्चा ठीक से सुन नहीं सकता है उसको सिर्फ और सिर्फ आप सुनने की चीज़ें देंगे, इससे ज़्यादा वाहियात बात और क्या हो सकती है, ठीक है। तो क्या बोला था इन्होंने, नॉट भी बोला था, हम ये वाली बात को बिल्कुल नहीं मानेंगे। चौथा नंबर जो है नाइन्थ का आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, man generally think with their heads and women with their heart. आदमी जो है वो अपने दिमाग से सोचते हैं और औरतें जो है वो किससे सोचती हैं, दिल से सोचती हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो है क्या रिफ्लेक्ट कर रही है, तो ये जेंडर स्टीरियोटाइपिंग को रिफ्लेक्ट कर रही है। ऐसा माना जाता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ऐसा होता है, बट ऐसा क्या है माना जाता है। जेंडर स्टीरियोटाइपिंग है, रूढ़िवाद है, लैंगिक रूढ़िवाद है आपकी, विभेदता नहीं है आपका, लैंगिक डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, दोनों लिंगों के बीच में आनुवंशिक भेद नहीं है, जेंडर स्थिरता भी नहीं है, कंसिस्टेंसी भी नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका, eleven, should a teacher be considered as authority figure within the classroom who can not be challenged. भाई क्या टीचर को एक कक्षा में अथॉरिटी फिगर यानी कि बिल्कुल ही ऐसे यमराज बन के बैठ जाओ आपके सर पे, ठीक है, <laughs> मतलब मजाक की बात है, अथॉरिटी फिगर मतलब आपके ऊपर बॉस बन के बैठ जाना, उस तरीके का होना चाहिए, who can not be challenge, जिसको कोई भी चैलेंज ना कर सके। तो इसका आंसर क्या रहेगा आपका, नो, नहीं बैठना चाहिए बिल्कुल भी। क्यों? क्योंकि students are afraid to ask question from such teachers which result in lack of conceptual clarity. इस तरीके से टीचर जो होते हैं ना, जो खड़ूस टाइप के होते हैं, बिल्कुल ही कहते हैं मैं ही हूँ जो कुछ हूँ, मेरे से मतलब बड़ा कोई भगवान नहीं है क्लास में, बच्चे सारे पागल हैं, उनसे स्टूडेंट क्या है क्वेश्चन पूछने में ही डरते हैं, और इसका रिजल्ट क्या होगा कि बच्चे की कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बिल्कुल नहीं होगी। तो इलेवंथ का आंसर हो गया आपका थ्री, और मुझे ऐसा लग रहा है आंसर की के हिसाब से मैं फिर भी कुछ थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन करके चल रही हूँ, तो फटाफट से चलते हैं। चलो, teacher belief about success failure of student often influences learning and motivation of student, especially from the disadvantages group. Which of the following statement is correct in this context? इसमें मोटी मोटी सी बात आपको ये कही जा रही है कि एक टीचर जो है बच्चे के सक्सेस के बारे में, फेलियर के बारे में, ठीक है, क्या सोचती है, और एक टीचर जो है वो क्या एक्सपेक्टेशन रखती है बच्चे से, ये उसकी लर्निंग को इन्फ्लुएंस करती है कहीं ना कहीं। ये बात कहीं हद तक सही है। इसके मामले में कौन सा स्टेटमेंट सही होगा ये पूछा गया है आपसे। तो क्वेश्चन नंबर बारह में सीधा सीधा आप चले जाएंगे आंसर नंबर फोर के साथ में। टीचर एक्सेप्टेंसी, ठीक है, expectancy influences children's learning significantly. जो टीचर की जो अपेक्षा होती है ना बच्चे से कि तुम बहुत अच्छा कर सकते हो, ठीक है, वो बच्चे की लर्निंग जो सिग्निफिकेंसी है उसको इन्फ्लुएंस करती है। तो फोर्थ हो गया आंसर आपका ट्वेल्थ का। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की अगर हम बात करें, तो क्या होगा, stage theory of development explicitly emphasis which of the following principle. ठीक है, जो स्टेज थ्योरी होगी इसका मतलब क्या है कि स्टेजेस में जो आपका आ, क्या होगा, डेवलपमेंट होगा, तो ये किस बारे में बात करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर वाला डिसकंटिन्यूटी ऑफ डेवलपमेंट। 13 का आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 14 क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर 14 क्या कहता है, अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे children in pre operational stage of development are able to. Jean पियाजे के हिसाब से पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो होती है, प्री ऑपरेशनल स्टेज जो होती है, बच्चा उसमें क्या कर पाता है, तो मेक बिलीव प्ले जो है बच्चा उसमें करता है, रिवर्सिबल थिंकिंग, हायरार्किकल कंजर्वेशन ये सब नहीं आता है। मेक बिलीव प्ले यानी बच्चा जो है प्रतीकात्मक खेल जो है वो खेलता है। तो थर्ड आपका आंसर हो जाएगा 14 का। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 15 नंबर क्वेश्चन। 15 नंबर क्वेश्चन क्या है, according to Lev Vygotsky the zone of proximal development should be used for. तो ये आपका अध्यापन और मूल्यांकन दोनों के लिए यूज होना चाहिए, टीचिंग एंड असेसमेंट दोनों में ही यूजफुल आपका होता है। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, 15 का आपका आंसर क्या हो गया, 2 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following assessment strategies would you not use in a progressive classroom. एक प्रगतिशील शिक्षा जो, एक प्रगतिशील जो कक्षा होती है उसके अंदर असेसमेंट की, मूल्यांकन की कौन सी स्ट्रेटजी को आप यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, तो कौन सी स्ट्रेटजी यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ मानकीकृत जो आपके असेसमेंट होते हैं, मानकीकृत आपके मूल्यांकन होते हैं, उस पर आपको रिलायंस नहीं होना है। फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा 16 का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 17, फटाफट से देख लेते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है, deep seated teacher prejudiced about disadvantages group can often be revealed through an analysis of which of the following classroom processes. ठीक है, तो 17 का आपका आंसर क्या होगा, making responsible accommodation for children with learning difficulties by the teacher. ठीक है, सीधी सीधी सी बात है कि जो बच्चे आपके हैं जो पहले से मतलब डिसएडवांटेजेस ग्रुप के हैं, तो आपको क्या करना है, उनके लिए एक एक रीजनेबल एकोमोडेशन आपको तैयार करना है। ठीक है, with learning difficulties by the teacher. ठीक है, तो सेकंड नंबर आपका आंसर हो जाएगा 17 का। 18 की अगर हम बात करें, 18 में क्या होगा, the classroom environment of progressive class classroom will not have which of the following attitudes. जो आपका प्रोग्रेसिव क्लासरूम होगा, प्रगतिशील कक्षा कक्ष जो होगा आपका, उस क्लासरूम का एनवायरनमेंट में क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए, ये पूछा है आपसे। ठीक है, तो 18 का आंसर क्या हो जाएगा, maintaining external discipline by a teacher. ठीक है, तो ये नहीं होगा आपका कभी भी कि टीचर का डिसिप्लिन वहाँ पे काम करे और उससे बच्चे आपका मतलब काम करें। ठीक है, तो 18 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा आपका आंसर। 19 की अगर हम बात करें, 19 क्या है, should wrong answers of student student be corrected by the teacher during class discussions. क्या जो बच्चों की जो गलत आंसर्स होते हैं वो टीचर को उसी टाइम ठीक कर देने चाहिए? ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा कि जी नहीं, नहीं ठीक करने चाहिए। No children should be encourage to express themselves without fear to being incorrect. अगर टीचर उसी टाइम उसको टोकेगी ये तुमने गलत बोला, वो तुमने गलत बोला, तो वो क्या करेगा, गलत होने के डर से खुद को एक्सप्रेस ही नहीं करेगा। तो इसीलिए आप ऐसा ना करें, बाद में उसको आराम से बता सकते हैं या फिर उसको किसी और तरीके से समझा सकते हैं, कॉन्टेक्स्ट में समझा सकते हैं, बट आप उसको रॉन्ग आंसर्स को उसी टाइम करेक्ट नहीं करेंगे। इससे बच्चा क्या होगा, उसके अंदर कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस की कमी आ जाएगी। तो 19 का क्या हो गया, फर्स्ट हो गया आपका। ट्वेंटियथ का आंसर हम देखते हैं फटाफट से। ट्वेंटियथ क्या है आपका, which of the following statement is correct about the process of development of an individual. ठीक है, इंडिविजुअल के प्रोसेस के बारे में there is a cultural diversity in the process of development. जैसा कि एक दो पेपर में हमने पहले भी डिस्कस किया है कि जो डेवलपमेंट है उसके अंदर क्या है, कल्चरल डाइवर्सिटी होगी आपके डेवलपमेंट में। ठीक है, तो ट्वेंटियथ का आपका फोर हो गया आंसर। ट्वेंटी वन का आंसर देखते हैं फटाफट से। Children's engagement with learning in school is influenced by which of the following. बच्चे का जो एंगेजमेंट है विद लर्निंग, ठीक है, सीखने के लिए जो बच्चे का एंगेजमेंट है learning in school is influenced by, वो किससे इन्फ्लुएंस होता है? सोशलाइजेशन बाय द फैमिली, ठीक बात है, peer relation, cultural value, self esteem, तो सारे ही सही हैं। सेकंड नंबर ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा 21 का। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 22 क्या है? According to Howard Gardner's theory it is important to have a variety of teaching modes या strategies within a classroom. Howard Gardner कहते हैं कि भाई जो एक क्लासरूम होता है उसके अंदर वैरायटी ऑफ, यानी कि बहुत सारी वैरायटी के टीचिंग मेथड और स्ट्रेटजी होनी चाहिए क्लासरूम में। क्यों होनी चाहिए? क्योंकि it help improve practical intelligence, या फिर it help to create a star students, या फिर it help exercise multiple intelligence. बिल्कुल सही बात है। ये क्या है? बहुबुद्धि सिद्धांत, जो आपका बहुबुद्धि इंटेलिजेंस है, बहु आ, क्या बोलेंगे इसको, मल्टीपल इंटेलिजेंस, यानी कि बहुबुद्धि जो आपका है उसको बढ़ावा देगी आपको ये, ठीक है। एग्जैक्टली इसको क्या बोलेंगे हिंदी में, मैं नहीं इसको बोल पा रही हूँ। तो 22 का आपका क्या हो गया, 3 हो जाएगा। 23 की बात कर लेते हैं अब, क्या होगा, by inclusion of the language and culture of the disadvantages and marginalised group with the within the school curriculum a teacher can assure. Teacher को क्या अश्योर करना चाहिए, ठीक है, तो क्या अश्योर करना चाहिए, इक्विटी, यानी कि समता होनी चाहिए एजुकेशन में, समानता भी नहीं, समानता को भी हम इतना अच्छा नहीं मानते जितना कि हम इक्विटी को अच्छा मानते हैं, समता को अच्छा मानते हैं। तो फोर्थ आपका आंसर हो जाएगा, समता होनी चाहिए एजुकेशन में। 23 का आपका 4 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 24 का answer, to be to be able to create a positive learning environment within the classroom it is important that the teachers, जब आपको to be able to create a positive learning environment, आपको एक सकारात्मक uh, अधिगम एनवायरनमेंट अगर देना है, पर्यावरण देना है क्लासरूम में, तो इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है ये पूछा गया आपसे। तो इंपॉर्टेंट क्या है, are able to include children's emotion within learning process. बच्चों के जो संवेग है, जो उनके इमोशंस है, उसको आपको क्या करना है, इंक्लूड करना है, जोड़ना है लर्निंग के प्रोसेस के साथ में। बच्चा अगर इमोशनली कनेक्ट नहीं होगा लर्निंग से तो वो क्या है, सीख नहीं पाएगा बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो इसीलिए आपको सेकेंड नंबर आंसर के साथ में जाना है 24 के। 25 नंबर की अगर हम बात करें तो क्या होगा, the fear of failure needs to be discouraged in children within a classroom because जो एक, एक भय है, फेल होने का जो एक भय है, ठीक है, असफल होने का जो एक डर है, उसको नीड है डिस्करेज करने की, ठीक है, उसको क्या है, आवश्यकता है उसको कम करने की क्लासरूम में। क्यों कम करने की आवश्यकता है आपसे ये पूछा गया है। तो 25 का आंसर हो जाएगा आपका 3, failure and errors are a natural part of children's learning. आप उनको ये समझाइए बच्चे को कि भाई जो फेलियर है और जो एरर्स है, भाई हम कई बार बताते भी तो हैं आप लोगों को, जैसे हम मोटिवेशन में भी आपने सुना होगा बहुत सारे लोगों को कि भाई असफलता जो है वो हमारी इस प्रोसेस का, इस जर्नी का हिस्सा होती है। तो इसीलिए हम स्टूडेंट्स को भी ये सिखाते हैं कि जो फेलियर है और जो आपके एरर्स हैं वो क्या है, नेचुरल पार्ट है आपकी लर्निंग का, तो उससे बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बच्चा अगर फेल हो रहा है तो आप ये मत कहिए हाय रे तुम्हारी तो ज़िंदगी चली गई। जैसे सीटेट में बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो कहेंगे हाय रे मेरा तो सीटेट नहीं निकला तो मेरी मतलब ज़िंदगी ख़त्म हो गई। ऐसा नहीं होता, आपका एक एग्ज़ाम है ये, ठीक है, सिर्फ एक एग्ज़ाम है, पूरी ज़िंदगी थोड़ी ना है, पूरी ज़िंदगी बची हुई है आपके सामने, फिर से एग्ज़ाम आ जाएगा, फिर से क्लियर हो जाएगा। तो इसीलिए हम ये सिखाते हैं बच्चे को कि भाई जो फेलियर है और एरर्स है वो आपका नेचुरल पार्ट है आपकी लर्निंग का। थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन हो गया, बट क्या हो गया, 25 का आंसर क्या हो गया, 3 हो गया आपका, ठीक है। 26 की अगर हम बात करें, the failure of children is often the failure of school. बच्चे, जैसे हमेशा हम बात भी करते हैं इस बारे में कि बच्चे का फेल होने का मतलब क्या है, सिस्टम का फेल होना या स्कूल का फेल होना माना जाता है, ठीक है। ये किस स्टेटमेंट को सपोर्ट करेगा इन सब में से, children fail because school do not take into consideration different part, different pace of learning of student. बिल्कुल ठीक बात है। हम इसको जस्टिफाई कैसे करेंगे, हम ये कहेंगे कि चिल्ड्रन, बच्चा जो इसलिए फेल हुआ क्योंकि स्कूल जो है वो उसके डिफरेंट पेस ऑफ लर्निंग को नहीं समझ पाता है, कंसिडरेशन नहीं दे पाता है। भाई हर तरीके के लिए स्कूल जो है, हर तरीके की इंडिविजुअल नीड को ध्यान में रखते हुए स्कूल अपना करिकुलम कहीं ना कहीं प्रिपेयर नहीं कर पाता है, ठीक है। तो ये हम स्कूल में ही गलती निकालेंगे क्योंकि पेडागॉजी क्या कहती है, बच्चा भगवान है, बच्चे में गलती नहीं होती है, ठीक है। तो क्या हो गया, 26 का फर्स्ट आंसर हो गया। 27 नंबर क्या है, the Kohlberg model of moral development has which of the following characteristics. कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है इसके अंदर में ये पूछा गया है। तो stages of moral development are universal in nature. Kohlberg ये मानते हैं कि जो स्टेजेस है डेवलपमेंट की, मॉरल डेवलपमेंट की, वो यूनिवर्सल है नेचर में और हर जगह हर तरीके से इसी तरीके से होता है, ठीक है। तो 27 का क्या हो गया, 2 हो गया आपका। It is often argued that rewards May not be the best method of motivating learners because ये ये चीज़ जो है हमेशा चर्चा में रहती है कि जो रिवॉर्ड दिए जाते हैं, जो आपको पुरस्कार दिए जाते हैं, एक बहुत अच्छा तरीका नहीं है मोटिवेट करने का, ठीक है। क्यों नहीं है? Because they decrease intrinsic motivation. जब आप रिवॉर्ड देते हैं बच्चे को ना, तो वो क्या करते हैं, इंट्रिंसिक मोटिवेशन जो उनका खुद से सीखने का मोटिवेशन होता है ना, वो उनका ख़त्म हो जाता है। फिर फिर वो सिर्फ और सिर्फ रिवॉर्ड के लिए ही काम करते हैं, ठीक है। तो 28 का क्या हो गया आपका, फर्स्ट हो जाएगा। 29 क्या होगा आपका, 29 क्या है, cognitive engagement of children within a constructivist classroom can be facilitated by. Cognitive engagement, बच्चे का संज्ञानात्मक रूप से शामिल होना क्लास में, कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में कैन बी फैसिलिटेड बाय, बच्चे की बात के द्वारा, टीचर के संवेगों के द्वारा, positive interpersonal relation among children, बिल्कुल ठीक बात है ये भी, और इंटरनली इम्पोज डिसिप्लिन ये नहीं है। फर्स्ट सेकंड थर्ड आपका आंसर हो जाएगा, इसका मतलब 2 वाला आंसर हो जाएगा 29 का। आज के लिए लास्ट क्वेश्चन और ये लास्ट पेपर, अभी मैं जाके आराम से सोऊंगी, ठीक है, और खुद आप लोग भी सब सो जाओ। क्वेश्चन नंबर 30 क्या है, to be relevant and meaningful a concept needs to be, ठीक है, to be relevant and meaningful a concept need to be. तो क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर हो जाएगा linked with the social context of the child's learning. भाई वो रेलेवेंट भी हो और मीनिंगफुल हो, उसके लिए हमें क्या करना होगा कि वो बच्चे के चाइल्ड की जो लाइफ है उसके साथ में वो क्या हो गया, लिंक हो जाए आपका। तो आंसर क्या हो गया, फोर्थ हो गया आपका। आज के लिए ये लास्ट पेपर है, कल हम फिर से सुबह के साथ में शुरू हो जाएंगे और ऐसे उल्लुओं की तरह रात को हम जागेंगे <laughs> जागेंगे, ठीक है। तो आज के लिए ये वाला 16 का हो गया और मेरा ऐसे मन करता है कि मैं 16 से शुरू हो जाऊं और फिर 13 तक चली जाऊं। आप लोगों के जो होते हैं ना, मैम ये वाला करवा दो, मैम ये वाला करवा दो, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं 16 से शुरू होकर 13 तक चली जाऊँ, है ना, किस्सा ही ख़त्म हो जाए, मेरा करवा दो मेरा करवा दो वाला। खैर चलिए, ये तो मजाक की बात थी। ये 16 वाला हो गया है और उसी हिसाब से आप इसमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मुझे कि सबसे ज़्यादा कौन से पेपर की डिमांड कर रहे हैं आप लोग इसके बाद में, 16 के बाद में, क्योंकि मैं खुद भी कंफ्यूज हो गई हूँ कि अब नेक्स्ट कौन सा वाला डालूँ। कोई कह रहा है ये वाला डालो, कोई कह रहा है इस वाली डेट का डालो, कोई कह रहा है इस वाली डेट का डालो, ठीक है। चलिए फिलहाल आप लोग इसको देखिए 16 को, और शेयर करना और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। चलिए thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.